जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं Free Education यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Current Affairs के एक और ट्रेंडिंग टॉपिक को लेकर आ चुके हैं। टॉपिक का नाम है charchit nidhan 2024, यानी कि पिछले एक साल में जितने भी चर्चित व्यक्तियों के निधन हुए हैं उन सभी को हम बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। तो आइए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हाल ही में हो गया है, वह किस घराने से संबंधित थीं? यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर भी लगाइए। तो बताइए डॉक्टर प्रभा अत्रे ये किस घराने से संबंधित थीं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये किराना घराना से संबंधित थी, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब प्रभा अत्रे कुछ भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है। तो जनवरी 2024 को भारतीय शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे का इक्यानवे वर्ष की आयु में और दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। किस घराने से संबंधित थी ये? तो किराना घराने से संबंधित थी। इनको कौन-कौन से पुरस्कार मिल चुके हैं? उन्नीस सौ इक्यानवे में संगीत ना-, नाटक अकेदमी अवार्ड मिला था, उन्नीस सौ नब्बे में पद्मश्री अवार्ड, दो हज़ार दो में पद्म भूषण और दो हज़ार बाईस में इनको पद्म विभूषण अवार्ड मिला था। ठीक है, नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। तो बताइए भारतीय शास्त्रीय संगीतकार रशीद खान का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस घराने से संबंधित थे? तो रशीद खान की यदि हम बात करें, ये रामपुर सहसवान घराने से संबंधित थे। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, रशीद खान ये संगीत सम्राट और प्रसिद्ध गायक थे। ठीक है, जनवरी 2024 को और 55 वर्ष की आयु में कैंसर की वजह से इनका निधन हो गया। ये रामपुर सहसवान घराने से संबंधित थे। ठीक है, कौन-कौन से अवार्ड मिल चुके? तो बाईस में पद्म भूषण मिला और 2006 में इनको पद्मश्री और 2006 में ही इनको संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला था और 2012 में बंग भूषण सम्मान इनको दिया गया था। ओके, बताइए किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर जोशी का हाल ही में निधन हो गया है? मनोहर जोशी की यदि हम बात करें तो ये महाराष्ट्र के पूर्व सीएम थे। कहाँ के? महाराष्ट्र के। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष मनोहर जोशी का निधन फरवरी 2024 को और छियासी वर्ष की आयु में हो गया। इनका संबंध किस पार्टी से था ये पूछा जाए तो आप कहेंगे इनका संबंध शिवसेना पार्टी से था। और मनोहर जोशी उन्नीस सौ पंचानवे से निन्यानवे तक महाराष्ट्र के सीएम रहे हैं और 2002 से 2004 तक ये लोकसभा के अध्यक्ष रहे हैं। और मनोहर जोशी मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के भी अध्यक्ष रह चुके हैं। ठीक है, तो ये कंप्लीट फैक्ट याद रखना मनोहर जोशी के बारे में। ठीक है, अब एग्जामिनर किसी भी प्रकार से क्वेश्चन को घुमा फिरा कर पूछ ले, आप क्वेश्चन को सही करके आएंगे। ठीक है, और इस प्रकार का बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट प्रोवाइड करवाना, मतलब कुछ भी यहाँ से बाहर नहीं पूछा जाएगा। इस प्रकार का कंटेंट तैयार करना बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि इस प्रकार के वीडियो देखने देखना चाहते हैं यदि आप रेगुलर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन, ताकि आपको बेस्ट कंटेंट रोज़ मिल सके। नेक्स्ट वन की बात करें तो प्रसिद्ध जैन संत आचार्य विद्यासागर महाराज जी का निधन हाल ही में हो गया है। बताइए उनका जन्म किस राज्य में हुआ था? तो विद्यासागर महाराज जी का जन्म जो है ये हुआ था कहाँ पर? कर्नाटका राज्य में। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए डिटेल की बात कर लेते हैं। तो प्रसिद्ध जैन संत हैं, इनका नाम क्या है? तो आचार्य विद्यासागर महाराज और फरवरी 2024 को और 77 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इनका निधन कहाँ पर हुआ? तो छत्तीसगढ़ के डोंगरगांव में चंद्रगिरी तीर्थ पर इनका निधन हुआ है। ठीक है, आचार्य विद्यासागर महाराज दिगंबर जैन समुदाय के सबसे प्रसिद्ध संत थे और जैन संत विद्यासागर महाराज का जन्म कहाँ पर हुआ था? कर्नाटक के बेलगांव के सदलगा गांव में इनका जन्म हुआ था 10 अक्टूबर 1946 को। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट याद रखना, आपसे पूछा जा सकता है कि इनका निधन कहाँ पर हुआ है, ठीक है, कितनी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है, ठीक है, और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, ठीक है, जन्म कब हुआ था। तो कुछ भी एग्जाम में पूछ ले, आप क्वेश्चन को सही करके आएंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं Free Education यूट्यूब चैनल और हमारी पूरी कोशिश रहती है कि टॉपिक को बिल्कुल कंप्लीट करा दें, यानी कि यहाँ से क्वेश्चन बाहर पूछा ही नहीं जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री विजेता साधु मेयर मेहर का निधन हो गया है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो साधु मेहर की बात करें, इनका संबंध था फिल्म इंडस्ट्री से। ठीक है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इनकी प्रमुख फिल्मों की बात करें तो भुवन सोम, अंकुर और मृगया इनकी फिल्में हैं। 2017 में पद्मश्री दिया गया था और जय जयदेव पुरस्कार दिया गया था 2008 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार विजेता डैनियल कत्रमैन का निधन हो गया है हाल ही में, इन्हें किस क्षेत्र में 2002 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो डैनियल कत्रमैन, ठीक है, इनको 2002 में नोबेल दिया गया था इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए, हाल ही में साहित्यकार फारूक नाजगी का निधन हो गया है, ठीक है, इन्हें किस वर्ष साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो फारूक नाजकी, इनकी हम बात करें तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में। ठीक है, और इनका निधन कब हुआ है? तो फरवरी 2024 को और तिरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। ठीक है, बताइए, बिहार के प्रसिद्ध कलाकार और पद्मश्री प्राप्तकर्ता कपिल देव प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध बिहार की किस कला से था? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे, ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से पद्मश्री प्राप्त कर रहे हैं? ठीक है, इनका संबंध जो है बावन बूटी कला से था। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए फैक्टों की बात करें तो बावन बूटी कला को इंटरनेशनल लेवल पर पहचान दिलाने वाले पद्मश्री विजेता, ठीक है, इनको पद्मश्री 2023 में दिया गया था। कपिल देव प्रसाद का निधन मार्च 2024 को हो गया है। बावन बूटी कला एक बुनकर कला है, इसमें कपड़े पर हाथ से डिजाइन बनाई जाती है, ठीक है। और ये कहाँ के थे? तो ये बिहार राज्य के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जुआन विसेंट पेरेज मोरा, इनका 114 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इनका संबंध किस देश से है? तो याद रखना दोस्तों, विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का नाम क्या था? जुआन विसेंट पेरेज मोरा, ठीक है। 114 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है और इनका संबंध था वेनेजुएला देश से। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल अजीज कुरैशी का निधन हो गया? अजीज कुरैशी की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थे, ठीक है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले अश्वेत हॉलीवुड एक्टर, इनका नाम है लुइस गोसेट जूनियर, ठीक है। इनका निधन मार्च 2024 को हो गया। उन्हें किस वर्ष ऑस्कर अवार्ड मिल चुका है? ठीक है, तो सबसे पहले तो यही फैक्ट याद रखना कि ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले अश्वेत हॉलीवुड एक्टर, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है लुइस गोसेट जूनियर और इनको ऑस्कर अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो बताइए, मशहूर गायक पंकज उधास का निधन फरवरी 2024 को हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है? तो दोस्तों पंकज उधास काफ़ी मशहूर गायक थे और इनका निधन हाल ही में हो गया है। इनको 2006 में पद्मश्री दिया गया था। डिटेल की बात करें तो मशहूर गज़ल गायक हैं, गायक थे पंकज उधास और 26 फरवरी 2024 को और पैंक्रियाज कैंसर की वजह से बहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इन्हें वर्ष 2006 में पद्मश्री अवार्ड दिया गया था, ठीक है। और इनका जन्म हुआ था गुजरात के जैतपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बार बार बोलता हूं, एक बार फिर बोलता हूं, क्या आप बेस्ट क्वालिटी के Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं? क्या आप टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं? जिस प्रकार से हम डिटेल में Current Affairs के हर टॉपिक को पढ़ रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल आसान भाषा में और कंप्लीट Current Affairs को पढ़ रहे हैं। यदि आप इसी प्रकार से Current Affairs के सारे टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, आपका एग्जाम हाल फिलहाल है और आप पूरे साल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करना चाहते हैं, तो हमारी Current Affairs की अपडेट e-book लॉन्च हो गई है। इस e-book के अंदर आपको सारे ट्रेंडिंग टॉपिक मिल जाएंगे और इसके अलावा इसमें मंथली Current Affairs भी आपको मिल जाएगा, यानी कि Current Affairs का कंप्लीट निचोड़ आपको हमारी e-book में मिल जाएगा। और इसी क्रम में हमारी Static Gk की रामबाण e-book लॉन्च हो गई है, इसको भी आप पर, परचेस कर सकते हैं। और साइंस की e-book लॉन्च हो गई है और प्लस में हमारी UP GK plus current affairs की e-book लॉन्च हो गई है। तो इन सभी e-book को परचेस करके आप अपनी स्टडी को मजबूत बना सकते हैं, एग्जाम में सिलेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि ये आपकी अकेली मेहनत नहीं होगी, ये मेरी और मेरी पूरी टीम की मेहनत है जो मैं आपको दे रहा हूँ मात्र कुछ पैसों में। ओके, तो आइए नेक्स्ट वन की बात करें तो बताइए, मार्च 2024 को पूर्व नौसेना अध्यक्ष एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास का निधन हो गया है, उन्हें कौन सा अवार्ड मिल चुका था? याद रखना, एडमिरल लक्ष्मी नारायण दास ये कौन थे? पूर्व नौसेना अध्यक्ष थे, ठीक है, और इनको मिल चुका है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मार्च 2024 को पूर्व नौसेना अध्यक्ष एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इन, इन्होंने 1990 से तिरानवे तक नौसेना के प्रमुख के तेरहवें प्रमुख के तौर पर काम किया है। ठीक है, पूछा जाए कि कौन से नंबर के प्रमुख थे तो तेरहवें नंबर के प्रमुख थे और इनको 2004 में शांति के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिनेमा के मशहूर अभिनेता डैनियल बालाजी का मार्च 2024 में निधन हो गया है? तो डैनियल बालाजी के बारे में आप याद रखना कि ये तमिल सिनेमा, सिनेमा के मशहूर अभिनेता थे। कहाँ के? तमिल सिनेमा के। ठीक है, इनका वास्तविक नाम आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इनका वास्तविक नाम था टीसी बालाजी। क्या था? टीसी बालाजी इनका वास्तविक नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पुरातत्ववेत्ता अरुण कुमार मार्मा का निधन हो गया है, इन्हें किस वर्ष पद्मश्री दिया गया था? तो अरुण कुमार मार्मा, याद रखना, इनको पद्मश्री सम्मान दिया गया था 2017 में। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, मार्च 2024 में स्वामी स्मरणानंद का निधन हो गया है, वह किस मिशन के अध्यक्ष थे? तो स्वामी स्मरणानंद, ठीक है, याद रखना इनके बारे में, ये रामकृष्ण मिशन के अध्यक्ष रह चुके हैं। ठीक है, और ये रामकृष्ण मिशन के यदि पूछा जाए कि कौन से नंबर के अध्यक्ष थे तो ये सोलहवें नंबर के अध्यक्ष रह चुके हैं। ओके, हाल ही में ब्रायन मुलरोनी का निधन हो गया है, वह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? तो ब्रायन मुलरोनी की बात करें, ये पूर्व प्रधानमंत्री थे कहाँ के? कनाडा देश के। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर हेज जी गिनगोब का निधन हो गया है? तो डॉक्टर हेज जी गिनगोब ये पूर्व राष्ट्रपति थे नामीबिया देश के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मशहूर शायर मुनव्वर राणा का निधन हो गया है, इन्हें किस कविता के लिए 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? तो मुनव्वर राणा कौन थे? ये मशहूर शायर थे, ठीक है, और इनको 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था इनकी पुस्तक सहदावा के लिए। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की बात करें तो मुनव्वर राना ये मशहूर शायर थे और लखनऊ में इकहत्तर वर्ष की आयु में किडनी संबंधी बीमारी के कारण इनका निधन हो गया। इनकी प्रसिद्ध पुस्तकों की बात करें तो राजलगांव, पीपल छांव, बदन सराम, नीम के फूल, सब उसके लिए, ठीक है, इनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। और इनको 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था इनकी पुस्तक, इस, इनकी कविता सहदावा के लिए, ठीक है। और 2005 में डॉक्टर हुसैन अवार्ड भी इनको दिया जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट वन की बात करें तो पद्मश्री पुरस्कार विजेता हैं डॉक्टर ईश्वर चंद्र वर्मा, इनका निधन हो गया है। इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो डॉक्टर ईश्वर चंद्र वर्मा का नाम याद रखना, इनका संबंध था चिकित्सा यानी कि मेडिसिन से। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। तो जेनेटिक्स चिकित्सा विशेषज्ञ थे डॉक्टर ईश्वर चंद्र वर्मा और फरवरी 2024 को इनका निधन हो गया। इनको वर्ष 2023 में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। उन्नीस सौ तिरासी में वी सी राय राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया था और इन्होंने वर्ष 1968 में एम्स दिल्ली में भारत में पहला आनुवंशिक केंद्र स्थापित किया था, ठीक है, याद रखना इनके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्यकार उषा किरण खान का हाल ही में निधन हो गया है, इन्हें ये किस भाषा की साहित्यकार थी? तो उषा किरण खान की बात करें, ये उर्दू सॉरी ये जो है ये हिंदी और मैथिली की साहित्यकार थी। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उषा किरण खान की बात करें, प्रसिद्ध साहित्यकार थी, किस राज्य की थी ये? तो ये थी बिहार की, ठीक है। फरवरी 2024 को 78 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। 2015 में इनको पद्मश्री दिया गया था, ठीक है, और 2011 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। इनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें तो शेर शाह सूरी और दूबधान, रत्नारे नयन हिंदी और पानी पर लकीर इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है। बताइए, हाल ही में दत्ताजी राव का निधन हो गया है, तो बताइए जो दत्ताजी राव थे ये किस खेल से जुड़े थे? दत्ताजी राव ये जुड़े थे क्रिकेट से, ठीक है, ये भारतीय क्रिकेटर थे और फरवरी 2024 को इनका निधन हो गया। हाल ही में अमीन सयानी का निधन हो गया। इनके प्रसिद्ध रेडियो शो का नाम क्या था? तो अमीन सयानी की बात करें, इनका एक प्रसिद्ध रेडियो शो था, ठीक है, उस शो का नाम था बिनाका गीतमाला। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, कुमार साहनी का निधन 24 फरवरी 2024 को हो गया, वह इनमें से क्या थे? तो कुमार साहनी की बात करें, ये फिल्म निर्देशक और पटकथा लेखक थे। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, प्रसिद्ध वकील थे फली एस नरीमन, इनका हाल ही में निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? फली एस नरीमन, इनको पद्म विभूषण दिया गया था 2007 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार से सम्मानित प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा का निधन हो गया, इन्हें किस वर्ष पद्म भूषण सम्मान दिया गया था? तो वेद प्रकाश नंदा की हम बात करें, इनको पद्म भूषण दिया गया था 2018 में। कब? 2018 में। नेक्स्ट है, किस राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री हरिशंकर भाभड़ा का निधन हो गया? तो हरिशंकर भाभड़ा जो हैं ये डिप्टी सीएम थे। किस राज्य के पूर्व डिप्टी सीएम थे? राजस्थान के। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, पद्मश्री विजेता डॉक्टर नित्यानंद का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री अवार्ड दिया गया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्टर नित्यानंद की बात करें तो इनको पद्मश्री दिया गया था 2012 में। ठीक है, और देखिए याद रखना कि भारत की पहली मौखिक गर्भ निरोधक निरोधक गोली थी सहेली। ठीक है, और सहेली की खोज करने वाले थे डॉक्टर नित्यानंद और निन्यानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। ठीक है, याद रखना भारत सरकार की तरफ से इस गोली को लॉन्च किया गया था और वह केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान के निदेशक भी रह चुके हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में डॉक्टर वी मोहिनीगिरी का निधन हो गया है, वह किस आयोग की पूर्व अध्यक्ष थीं? तो डॉक्टर वी मोहिनीगिरी, इनकी हम बात करें तो राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष थीं। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो सारे फैक्टरों को हम डिस्कस कर लेते हैं। डॉक्टर वी मोहनगिरी राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रह चुकी हैं उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक। इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में महिलाओं के लिए समर्पित वार विडोज एसोसिएशन की स्थापना करी थी और ये महिलाओं के अधिकारों के लिए जानी मानी वकील थी। ठीक है, महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ती थी। बताइए, जनवरी 2024 में किस देश के फुटबॉलर फ्रांज बेकन वाउर का निधन हो गया? तो दोस्तों फ्रांज बेकन बाउर जो हैं ये किस देश के फुटबॉलर थे? जर्मनी के फुटबॉलर थे और जनवरी 2024 में इनका निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मैराथन रिकॉर्ड धारक केल्विन किप्टम का हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? तो दोस्तों इनका संबंध था केन्या देश से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पूर्व क्रिकेट कप्तान और महान स्पिनर बिशन सिंह बेदी का निधन हो गया है, वह किस राज्य से संबंधित थे? तो याद रखना बिशन सिंह बेदी ये कौन थे? क्रिकेटर थे और इनका संबंध था पंजाब राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रीमियर ली केकियांग का निधन हो गया है। तो देखो दोस्तों, चाइना में जो प्रधानमंत्री होते हैं ना, इनका ऑफिशियल नाम क्या होता है? प्रीमियर, ठीक है। तो जो ली, ली केकियांग हैं ये चाइना के कौन थे? प्रीमियर यानी कि प्रधानमंत्री थे और हाल ही में इनका निधन हो गया है, ठीक है। हम बात कर लेते हैं तो पूर्व प्रीमियर थे ली केकियांग और अड़सठ वर्ष की आयु में हार्ट अटैक से निधन हो गया इनका। तो चाइना के वर्तमान में प्रीमियर या फिर प्रधानमंत्री कौन है? ली कियांग है, ठीक है। निधन किसका हुआ है? ली केकियांग का निधन हुआ है। वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं ली कियांग और राष्ट्रपति तो सभी लोग जानते होंगे शी जिनपिंग चाइना के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इनका हाल ही में निधन हो गया। इनका नाम क्या था? फातिमा बीबी। ये क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। तो डिटेल की बात करें, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश थी फातिमा बीबी और नवंबर 2023 को छियानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इनका जन्म हुआ था 1927 में और केरल के पथानामथिट्टा में इनका जन्म हुआ था। इनका पूरा नाम था मीरा साहब फातिमा बीबी और तमिल ये तमिलनाडु राज्य की राज्यपाल रह चुकी हैं, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनी थी उन्नीस सौ नवासी में और उन्नीस सौ बानवे तक रही थी और ये भारत के आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण की पहली महिला सदस्य भी बनी थी। ओके, बताइए, भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन का हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य से संबंधित थे? एम एस स्वामीनाथन की बात करें तो ये संबंधित थे तमिलनाडु राज्य से। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो एम एस स्वामीनाथन के बारे में जान लेते हैं, ये कौन थे? कृषि विज्ञानी थे और सितंबर 2023 को चेन्नई में अंठानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इनको भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। जन्म कहाँ पर हुआ था? तो तमिलनाडु के कुंभकोणम में जन्म हुआ था 1925 में। इनका पूरा नाम एग्जाम में पूछा जाएगा तो मनकोम्बु संबासिवन स्वामीनाथन इनका पूरा नाम था। राज्यसभा के लिए ये नॉमिनेट हुए थे 2007 में, ठीक है। और कौन कौन से पुरस्कार मिल चुके हैं? तो उन्नीस सौ सड़सठ में पद्मश्री, उन्नीस सौ बहत्तर में पद्म भूषण, उन्नीस सौ नवासी में पद्म विभूषण और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में। और देखिए, विश्व खाद्य पुरस्कार कब दिया गया था? उन्नीस सौ सतासी में इनको पहला विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया था। विश्व खाद्य पुरस्कार की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियासी में और पहली बार ये पुरस्कार इन्हीं को दिया गया था, एम एस स्वामीनाथन को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक डॉक्टर विंदेश्वर पाठक का निधन हो गया है, इन्हें अन्य किस नाम से जाना जाता था? विंदेश्वर पाठक, तो ये बिहार के काफ़ी प्रसिद्ध पर्सनालिटियों में से एक थे। इनको भारत के टॉयलेट मैन के नाम से जाना जाता था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देश में स्वच्छता अभियान में अहम भूमिका निभाने वाले थे बिंदेश्वर पाठक, ठीक है, कहाँ से बिलोंग करते थे? बिहार से। और अगस्त 2023 को इनका निधन हो गया। इन्होंने 1970 में सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना करी थी और ये सुलभ इंटरनेशनल नागरिकों को स्वच्छ शौचालय की सुविधा देने की पहल थी। और इन्होंने सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में डिस्पोजल कंपोस्ट शौचालय का आविष्कार किया था, जो कम खर्च में घर के आस आसपास मिलने वाली सामग्री से बनाया जा सकता था। बिंदेश्वर पाठक के प्रयासों से ही नवंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र ने वर्ल्ड टॉयलेट डे को मान्यता दी थी। नेक्स्ट है, किस कंपनी के प्रमुख सुब्रत राय का निधन नवंबर 2023 को हो गया? तो सुब्रत राय जो हैं ये सहारा ग्रुप के प्रमुख थे, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सुब्रत राय एक भारतीय व्यवसायी थे। उनका जन्म 1948 में बिहार में हुआ था, लेकिन पश्चिम बंगाल इनका मूल निवास था। इनको सहारा श्री के नाम से भी जाना जाता था। बताइए, साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली कवित्री लुइस ग्लूक का निधन हो गया है, वह किस देश से संबंधित थी? तो लुइस ग्लूक की बात करें, ये अमेरिका से संबंधित थी। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए, सिक्किल नाटेसन नीला का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये प्रसिद्ध बांसुरी वादक थी, ठीक है। आपसे राज्य पूछा जाएगा कि ये किस राज्य से बिलोंग करती थी, तो ये तमिलनाडु से बिलोंग करती थी। और इनको हम बात करें 2004 में कौन सा अवार्ड दिया गया था, तो 2004 में इनको पद्मश्री दिया गया था और 2002 में इनको दिया गया था संगीत कलानिधि पुरस्कार। और निधन हुआ है सितंबर 2023 में। बताइए, अक्टूबर 2023 में सलीमुल हक का निधन हो गया है, वह कौन थे? सलीमुल हक की बात करें तो ये पर्यावरण के विशेषज्ञ थे। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त मनोहर सिंह गिल का निधन अक्टूबर 2023 को हो गया, उन्हें कौन सा अवार्ड मिल चुका है? तो याद रखना दोस्तों, मनोहर सिंह गिल के बारे में, ये पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त थे और इनको पद्म विभूषण अवार्ड मिल चुका है। तो आइए सारे फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त थे मनोहर सिंह गिल और अक्टूबर 2023 को छियासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ये दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे से 2001 तक मुख्य चुनाव आयुक्त रहे और मनमोहन सिंह की सरकार में खेल और युवा मामलों के मंत्री रहे और पंजाब कैडर के पूर्व आईएएस अधिकारी थे। इनको वर्ष 2000 में पद्म विभूषण दिया गया था। ठीक है, देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है पद्म विभूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नृत्यांगना सरोज वैद्यनाथ का निधन हो गया है, वह किस लोक नृत्य के लिए जानी जाती थी? तो सरोज वैद्यनाथ की बात करें ये जानी जाती थी भारतनाट्यम के लिए। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, प्रसिद्ध भारतनाट्यम डांसर थी सरोज वैद्यनाथ, छियासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इन्होंने 1974 में नई दिल्ली में गणेश नाट्यालय की स्थापना करी थी और इनको वर्ष 2002 में पद्मश्री, 2013 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। बताइए, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति और नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मार्टी अहतिसारी का निधन हो गया? तो मार्टी अहतिसारी जो हैं ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये फिनलैंड के पूर्व राष्ट्रपति थे। अक्टूबर 2023 में इनका निधन हुआ है और ये फिनलैंड के दसवें नंबर के राष्ट्रपति थे। और इनको शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ कब दिया गया था? तो 2008 में इनको शांति का नोबेल प्राइज़ दिया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जियोर्जियो नेपोलिटानो का निधन हो गया है? तो जियोर्जियो नेपोलिटानो जो हैं ये इटली के पूर्व राष्ट्रपति थे। गायिका मालिनी राजुरकर का निधन सितंबर 2023 को हो गया। उनकी पहचान किस शैली में गाए गए उनके गीतों से थी? तो मालिनी राजुरकर की बात करें, इनकी पहचान जो है ख्याल और टप्पा शैली गायन में थी। ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। और पूछा जाए कि मालिनी राजुरकर का संबंध किस राज्य से है, तो राजस्थान के अजमेर से। कहाँ पर? राजस्थान के अजमेर से इनका संबंध है। और घराना जरूर पूछा जाता है एग्जाम में, ये किस घराने से संबंधित थी? ये ग्वालियर घराने से संबंधित थी। ठीक है, घराना जरूर याद रखना है, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। बताइए, प्रसिद्ध रुद्र वीणा प्रतिपादक, इनका नाम है उस्ताद अली जकी हैदर, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो बताइए जो अली जकी हैदर थे ये किस घराने से संबंधित थे? घराना एग्जाम में पूछा जाता है भैया, तो ये जयपुर जयपुर बिनकर घराने से संबंधित थे। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सितंबर 2023 को इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेनिस ऑस्टिन का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? डेनिस ऑस्टिन की हम बात कर रहे हैं, ये पावर पॉइंट के सह निर्माता थे। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल प्राइज विजेता वैज्ञानिक जॉन वेनेस्टर गुड इनफ का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस आविष्कार के सह आविष्कारक थे? सह आविष्कारक का मतलब क्या होता है? किसी के साथ मिलकर कोई आविष्कार किया हो। तो जो जॉन बेनिस्टर गुड इनफ थे ना, इन्होंने लिथियम आयन बैटरी का आविष्कार किया था एक और वैज्ञानिक के साथ में मिलकर। तो हम डिटेल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो लिथियम आयन बैटरी है ना, इसका आविष्कार अमेरिकी वैज्ञानिक जॉन वेनिस्टर गुड इनफ, ठीक है, और स्टैन टिगम ने किया था और दोनों के लिए वर्ष 2019 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और जॉन बेनिस्टर गुडइनफ का जून 2023 को 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो इनका नाम जरूर याद रखना है, लिथियम आयन बैटरी का ये सह संस्थापक थे। बताइए डीआरडीओ के पूर्व महानिदेशक वीएस अरुणाचलम का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस राज्य से संबंधित थे? तो ये संबंधित थे तमिलनाडु राज्य से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध परमाणु भौतिक विज्ञानी विकास सिन्हा का निधन हो गया है, उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो विकास सिन्हा याद रखना ये परमाणु भौतिक विज्ञानी थे और इनको 2010 में पद्म भूषण दिया गया था। ओके, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री ओमान चांडी का निधन हो गया? ओमान चांडी जो हैं ये केरला के पूर्व मुख्यमंत्री थे, ठीक है, और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे। जुलाई 2023 को उन्यासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। और ओमान चांडी केरला के कितनी बार सीएम रह चुके हैं? तो दो बार सीएम रह चुके हैं केरला के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयंत महापात्रा का हाल ही में निधन हो गया है। जयंत महापात्रा ये कौन थे? भारतीय अंग्रेजी कवि थे जयंत महापात्रा, ठीक है। बैजनाथ अग्रवाल की बात करें, इनके बारे में बताइए ये कौन थे? बैजनाथ अग्रवाल ये जो हैं ये गीता प्रेस गोरखपुर के ट्रस्टी थे, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान थ्री लॉन्च लॉन्चिंग के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली इसरो वैज्ञानिक एन वलारमथी का हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य से संबंधित थी? चंद्रयान थ्री जब लॉन्च हुआ ना तो जो काउंटडाउन शुरू हुआ था थ्री टू वन, ठीक है, ये काउंटडाउन को जो आवाज़ दी थी एन वालारमथी ने दी थी, ठीक है, और इनका सितंबर 2023 को निधन हो गया है, ठीक है, और ये संबंधित थी तमिलनाडु राज्य से। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए किस औद्योगिक समूह के चेयरमैन श्रीचंद परमानंद का निधन मई 2023 को हो गया? श्रीचंद परमानंद जो हैं ये हिंदुजा समूह के चेयरमैन थे। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए डॉक्टर टेहेमटन इराच उदबाड़िया का हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें भारत में किस चीज़ का जनक माना जाता है? तो इनका नाम याद रखना भैया, डॉक्टर टेहमटन इराच उदबाड़िया, ठीक है, और इनको भारत में लेप्रोस्कोपी का जनक माना जाता है। कंप्लीट डिटेल की बात करें तो डॉक्टर टेहमटन इराच उदबाड़िया, इनका संबंध है महाराष्ट्र राज्य से। जनवरी 2023 में इक्यासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इन्हें भारत में लेप्रोस्कोपी का जनक माना जाता है, यानी कि फादर ऑफ लेप्रोस्कोपी माना जाता है। लेप्रोस्कोपी क्या होती है? तो देखिए, एक कैमरे की सहायता से छोटे चीरे का उपयोग करके पेट या फिर पेल्विस में किया जाने वाला एक छोटा सा ऑपरेशन होता है लेप्रोस्कोपी, ठीक है। तो इसी का जनक माना जाता है डॉक्टर टेहमटन के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जितने भी एक साल में महत्वपूर्ण निधन हुए हैं, लगभग हमने 56, अ, फेमस पर्सनालिटी के निधन के बारे में डिस्कस किया है और सभी क्वेश्चन को हमने बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में समझाने का पूरा प्रयास किया है। मतलब आपके बहादुर सर तो ईमानदारी से पूरी मेहनत कर ही रहे हैं। क्या आप ईमानदारी से पूरा वीडियो देखते हैं, लास्ट तक वीडियो देखते हैं? आपको वीडियो पसंद आता है? आता होगा क्योंकि मैं मेहनत ज़्यादा करता हूँ, आता है ना। तो वीडियो को शेयर कीजिए अपने भाई बहनों के साथ जो ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं। और इसी प्रकार से यदि आप कम समय में तैयारी करना चाहते हैं, कम समय में बेस्ट कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी e-Book भी लॉन्च हो गई है Current Affairs की, Static Gk की, साइंस की और इसी के साथ में यूपी जीके की, ठीक है। तो इन e-Book से आप क्विक रिवीजन करना कर सकते हैं, ठीक है, और अच्छी तैयारी कर सकते हैं ताकि आप एग्जाम में सिलेक्शन ले सकें, अपने माता-पिता के सपनों को पूरा कर सकें। तो इन सारी e-बुक्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट से इनको परचेस कर लीजिए। ओके, एक क्वेश्चन आपको छोड़कर जा रहा हूं ताकि मैं भी देख सकूं कि आप वीडियो को कितने अच्छे से देखते हैं। हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल अजीज कुरैशी का निधन हो गया है? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूं और रिप्लाई करने का पूरा प्रयास भी करता हूं। ओके, thank you दोस्तों, वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, शेयर कर, करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके बहादुर सर जल्द ही आपसे कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।